हेलो दोस्तों, अगर आप एक आर्ट्स, कॉमर्स या फिर साइंस के स्टूडेंट हो और अगर आपको अपना future import export manager, logistic manager, supply chain manager, foreign exchange dealer, strategy manager, business development manager etcetera के तौर पर बनाना है तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखो, क्योंकि आज के स्पेशल वीडियो में मैं आपको फुल डिटेल में जानकारी दूंगा कि import export manager का काम क्या होता है, import export manager बनने के लिए आपको क्या एजुकेशन लेना पड़ता है, कौन सा course करना पड़ता है, उस course को करने के लिए कितने रुपीस तक की fees आती है, import export manager बनने के लिए आपके अंदर कौन कौन से स्किल्स होनी चाहिए, import export manager बनने के बाद आपको कितने रुपीस की Salary मिलेगी और आप कहां कहां पर जॉब कर सकते हो। तो दोस्तों इन सभी पॉइंट्स को मैं इस वीडियो के अंदर कवर करूंगा और दोस्तों आपको import एंड Export Manager की फुल डिटेल में इंफॉर्मेशन दूंगा। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि import export manager का काम क्या होता है। दोस्तों import export manager का काम काफी ज्यादा जिम्मेदारी वाला होता है, जैसे कि आप सभी को पता है import यानी बाहरी देश से अपने देश में सामान खरीदना और export यानी हमारे देश से कुछ सामान बाहरी देशों को बेचना। तो दोस्तों इस import एंड export के प्रोसेस के दौरान जो मीडिएटर होता है उस मीडिएटर को Export Manager कहा जाता है। दरअसल Export Manager मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के अंदर काम करता है। ये जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है ये अपना प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर इंडिया में करते हैं और बाहरी देशों में उनका प्रोडक्ट सेल करते हैं। तो दोस्तों जो Export Manager होता है उसका काम यही होता है कि ये जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज ने जो प्रोडक्ट बनाई है उन प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए उसको बाहरी देशों में क्लाइंट्स ढूंढने होते हैं। Export Manager को डेली बेसिस पर उनकी मीटिंग लेनी होती है, उनके साथ बातचीत करनी होती है, हर दिन नए नए एजेंट्स के साथ मिलना जुलना होता है। तो दोस्तों यही काम Export Manager का होता है। और इसके साथ साथ जो Export Manager होता है उसको इंडियन लॉज को भी काफी ज्यादा ध्यान में रखते हुए उसका काम करना होता है। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि Export Manager की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। दोस्तों पहली जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि जो भी सामान हमारे देश से बाहरी देश में जाने वाला है या फिर बाहरी देश से हमारे देश में आने वाला है उस सामान को अच्छी तरीके से पैक करना और उसको सही तरीके से दूसरे देश में पहुंचाने की पूरी जिम्मेदारी Export Manager की होती है। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या फिर logistics के अंदर जितने भी पर्सन्स काम करने वाले होते हैं उन सभी पर निगरानी रखने का काम यानी सुपरवाइजिंग करने का काम Export Manager का होता है। और दोस्तों ये जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होता है, ये जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है, ये Export Manager को डेली बेसिस पर एक टारगेट देती है। उस टारगेट को अचीव करने का काम भी Export Manager का होता है। अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के प्रोडक्ट्स को बाहरी देशों में सेल करने के लिए नए नए प्लान्स बनाना, और बाहरी देशों में जो भी एजेंट्स है उनके साथ अच्छे संबंध बनाना। इसके साथ साथ दोस्तों जो भी सामान गोडाउन से बाहर जाने वाला है उस सामान की पूरी तरीके से एंट्री हुई कि नहीं, उसका बिल बना है कि नहीं, ये भी दोस्तों चेक करने का पूरा काम Export Manager का होता है। ये सभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज दोस्तों एक Export Manager की होती है। अभी दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि Export Manager बनने के लिए हमें कौन सा course करना पड़ेगा, क्या एजुकेशन लेना पड़ेगा और उस course की कितनी fees आएगी। दोस्तों किसी भी स्ट्रीम से पास आउट होने वाला स्टूडेंट Export Manager बन सकता है। दोस्तों Export Manager बनने के लिए तरह तरह के कोर्सेस मार्केट में अवेलेबल है। आप बीबीए इन फॉरेन ट्रेड कर सकते हो जो थ्री इयर्स का होता है, जिसकी fees लगभग पचास हजार रुपए से लेके ढाई लाख रुपीस तक की होती है। ये जो fees मैं आपको बता रहा हूँ ये फुल course की fees है। दूसरा course मार्केट में अवेलेबल है वो है बीकॉम फॉरेन ट्रेड मैनेजमेंट और इस course की fees लगभग पच्चीस हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक की होती है। इसी तरीके से दोस्तों और कोर्सेज मार्केट में अवेलेबल है, जैसे कि बैचलर ऑफ फॉरेन ट्रेड जो पचास हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक का होता है, एमबीए इन फॉरेन ट्रेड जिसकी fees लगभग पचहत्तर हजार रुपए से लेके सात लाख रुपए तक की होती है। इन सभी कोर्सेज के अंदर आपको import एंड Export management की सारी नॉलेज दी जाती है कि कैसे आप import एंड export business को स्टार्ट कर सकते हो, कैसे उस बिजनेस को बिल्ड कर सकते हो, किस तरीके से आपको इंटरनेशनल ट्रेड्स को करना होता है और किस तरीके से दोस्तों आप अपने स्मॉल बिजनेस को import एंड export के जरिए बड़ा बना सकते हो। तो इन सभी के बारे में दोस्तों इस course के अंदर आपको फुल डिटेल में नॉलेज दी है। इनमें से कोई भी एक course कंप्लीट कर लेने के बाद आपको वो सारी नॉलेज मिल जाएगी जो एक Export Manager के पास होनी चाहिए। दोस्तों ये सभी कोर्सेज थ्री इयर्स के होते हैं। इनमें से कोई भी एक course कर लेने के बाद आप एक Export Manager बन जाओगे। बेसिकली एक import एंड Export Manager बनने के लिए आपके पास फॉरेन ट्रेड की कोई भी एक डिग्री होनी चाहिए। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि import Export Manager का course कर लेने के बाद आपको तुरंत ही जॉब नहीं मिलेगी। आपको अपने अंदर कुछ ऐसी स्किल्स डेवलप करनी पड़ेगी जो स्किल्स आपको उस जॉब के लायक बनाएगी और वो स्किल्स ही होगी जो आपको Export Manager के पोस्ट पर जॉब हासिल करके देगी। तो दोस्तों course करते समय आपको अपने अंदर कुछ स्किल्स डेवलप करनी है जो स्किल्स मैं अभी आपको बता देता हूँ। दोस्तों अगर आपको एक import एंड Export Manager बनना है तो उसके लिए दोस्तों आपको टाइम मैनेजमेंट स्किल्स को सीखना पड़ेगा और आपके अंदर स्ट्रॉन्ग डिसीजन मेकिंग स्किल्स होनी चाहिए। आपको टीम वर्क के साथ काम करना पसंद होना चाहिए। आपको डेली बेसिस पर बाहरी देशों से कांटेक्ट करना होता है तो दोस्तों आपके अंदर एक्सेलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। आपके अंदर import एंड export की पूरी समझ होनी चाहिए। तो दोस्तों यही चार से पांच स्किल्स है जो अगर आपने अपने अंदर डेवलप कर ली तो दोस्तों आपको तुरंत ही कोई भी company import and export manager के पोस्ट पर जॉब दे देगी।
तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि एक import एंड Export Manager कहाँ कहाँ पर जॉब कर सकता है और उसको कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। दोस्तों जैसे ही आपका course कंप्लीट हो जाएगा तो दोस्तों आपको Adani logistic company, Mahindra logistic limited, Angel logistic limited, TCI express limited, transport corporation of India limited etcetera जैसे बड़ी बड़ी कंपनी से ऑफर आना शुरू हो जाएगा। और इन सभी कंपनीज के अंदर आप एक logistic analysis, logistic manager, supply chain manager, foreign exchange dealer, strategy manager, business development manager etcetera post पर जॉब कर सकते हो। अगर दोस्तों इस फील्ड में हम लोग सैलरी की बात करें तो दोस्तों जो फ्रेशर होता है उसको पर मंथ पच्चीस हजार रुपए की सैलरी दी जाती है और जैसे उसके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आ जाता है तो उस पर्सन को मिड लेवल सैलरी दी जाती है जो होती है पचास हजार रुपए पर मंथ। और जैसे ही उस पर्सन के पास पांच साल का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों उस पर्सन को पंद्रह लाख रुपए का एनुअल पैकेज दिया जाता है, यानी मंथली सैलरी एक लाख पच्चीस हजार रुपीज तक की होगी। तो दोस्तों import एंड export के बिजनेस के अंदर जैसी आपके पास एक्सपीरियंस आता जाएगा उसके साथ दोस्तों आपकी सैलरी भी बढ़ती जाएगी। दोस्तों जॉब के साथ साथ आप अपने पार्ट टाइम बिजनेसेस भी कर सकते हो और लाखों रुपीस की कमाई कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको import एंड Export Manager की सारी डिटेल में जानकारी मिल गई होगी। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, अगर आप एक आर्ट्स, कॉमर्स या फिर।